जितने भी लोगों को एक ऐसे mutual fund का इंतजार था जो mid cap and small cap दोनों को कैटर करे, मतलब जैसे large and mid cap fund होते हैं वैसे ही mid and small cap fund कोई हो जाए, तो मिराई एसेट mutual fund ने ऐसे लोगों को की जो विश थी, जो उनकी चाहत थी, उसको यहाँ पे पूरा किया है या फिर करने जा रही है। सेबी के पास अप्रूवल के लिए पड़ा हुआ है एक mid and small cap fund from Mirae Asset mutual fund, Mirae Asset AMC की तरफ से। ये जो फंड है ये normal mid and small cap fund नहीं होगा, mid and small cap 400 quality 100 index fund को ट्रैक करेगा। ये ईटीएफ की तरह इसको लॉन्च कर रही है और ईटीएफ होगा तो mutual fund भी हो ही जाएगा। मतलब जो स्मॉल कैप के 250 स्टॉक्स हैं एंड जो मिड कैप के 150 स्टॉक्स हैं, इनको मिला के बनता है mid and small cap 400 index fund, जिसके अंदर 400 स्टॉक्स होते हैं। लेकिन इन 400 को पूरा पूरा ये कॉपी नहीं करेंगे। एक और इंडेक्स है जो थोड़ा सा एडवांस होता है, जो mid and small 400 quality 100 index होता है। इसके अंदर में 100 स्टॉक्स होते हैं जो कि क्वालिटी बेसिस पे इन 400 स्टॉक्स में से निकाले जाते हैं, जो कि हाईली प्रॉफिटेबल होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं, मतलब बहुत कम वॉलेटाइल होते हैं, इनके ऊपर कर्ज बहुत कम होता है और मोमेंटम में भी होते हैं। कुल मिला के जो नॉर्मल इंडेक्सेस होते हैं उसमें से जो क्वालिटी इंडेक्स निकाला जाता है वो थोड़ा सा बेहतर परफॉर्म करते हैं नॉर्मल इंडेक्स से रिटर्न और वॉलेटिलिटी के मामले में। तो ऐसा ही फंड लॉन्च करने जा रही है मिराई एसेट mutual fund. इस अब फंड या ईटीएफ जो भी बोलो, इसके अंदर में 70% जो इन्वेस्टमेंट है वो मिड कैप के अंदर में होगी, जो कि इंडेक्स का रेशियो है 70%, मिड कैप में एंड 30% स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्टमेंट होगी। तो यहाँ पे लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी, मतलब वॉलेटिलिटी कम रहेगी और लिक्विडिटी हाई रहेगी, लिक्विडिटी का कोई इशू नहीं आएगा। यहाँ पे जो मेन दो सेक्टर्स हैं जिनके अंदर सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट जाएगी वो financial sector and consumer goods के अंदर में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट जाएगी। देश की 10 सबसे बड़ी अगर एएमसीज की बात करें तो उसके अंदर मिराई एसेट ही एक ऐसी एएमसी है जिसका कोई भी एक्टिवली मैनेज्ड स्मॉल कैप अभी मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है। इनका है भी तो 250 स्मॉल कैप जो फंड है वो अवेलेबल है, एक्टिवली मैनेज्ड अवेलेबल नहीं है। जहां तक बात रहती है तो एएमसी का कहना है कि हमने मार्केट के अंदर में सर्वे किया है, बहुत सारे लोगों की मांग है कि एक mid and small cap fund market के अंदर में होना चाहिए, जो कि मार्केट के अंदर में अवेलेबल नहीं है। और सिर्फ एएमसी का नहीं, अगर मैं अपनी भी बात करूं, मैं अपने कमेंट्स बहुत ज़्यादा पढ़ता हूं, कुछ कमेंट्स होंगे छूटते होंगे, नहीं तो ज़्यादातर कमेंट्स मैं पढ़ता हूं, तो वहां मेरे कमेंट से भी पता चलता है कि बहुत सारे लोग हैं जो कि एक mid and small cap की जिनको नीड है, जो चाहते हैं कि mid and small cap fund एक हो, तो उनके लिए एक ये बेहतरीन जरूर निकल के आ जाता है। पिछले एक साल में इस स्कीम ने 60% का रिटर्न दिया है। इस इंडेक्स ने, स्कीम क्या अभी तो स्कीम बनेगी, इस इंडेक्स ने जो ये mid and small 400 quality 100 index है, इस इंडेक्स ने एक साल में 60% का रिटर्न दिया है। और अभी भी जो ये है, इसका जो स्टॉक्स है, टोटल इंडेक्स है, वो 23 के पीई पे अवेलेबल है। तो निफ्टी से भी अगर कंपेयर करते हैं तो बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन हमें नहीं दिखता है। हाँ, नॉर्मल स्मॉल कैप इंडेक्स या 250 या 50 इन सब का वैल्यूएशन हाई होगा, लेकिन ये जो क्वालिटी 100 इंडेक्स है उसका वैल्यूएशन अगर निफ्टी के साथ देखते हैं तो निफ्टी का जो एवरेज वैल्यूएशन होता है हाई 22-25 तक भी जाता है, तो वहाँ उसके अगेंस्ट में हमें बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पे ये इंडेक्स नहीं दिखती है। तो अभी भी इसके लिए रूम है ऊपर ग्रो करने के लिए। अब जब लॉन्च होती है तो हमें देखने को मिलेगा कि कैसा ये करती है, किस तरीके का इसको रिस्पॉन्स मिलता है एंड किस तरीके का ये रिटर्न देती है। रिटर्न के मामले में अगर उम्मीदें मैं बताऊं कि फ्यूचर में क्या कैसे इससे रिटर्न मिल सकते हैं, तो इतना तो मुझे यहाँ पे इस फंड पे एक तरीके से भरोसा कह सकते हो है कि इस तरीके का जो फंड होगा mid and small cap fund plus quality अगर उस पर उसके साथ जुड़ा होगा तो यहाँ पे 15% प्लस के लॉन्ग टर्म रिटर्न जरूर जनरेट ये फंड कर सकती है। 20 25 15% प्लस के रिटर्न जो एक नॉर्मल फ्लेक्सी कैप फंड होता है उससे बेहतर रिटर्न जरूर इस स्कीम को जनरेट करके देने चाहिए, उतनी ही वॉलेटिलिटी के साथ जितना वॉलेटाइल एक फ्लेक्सी कैप फंड होता है नॉर्मल कह सकते हैं, जो कि थोड़ा बहुत भी मिड स्मॉल के अंदर इन्वेस्ट करता है। देखते हैं आगे फ्यूचर में क्या होता है। आप अपनी राय इस स्कीम के बारे में नीचे कमेंट में जरूर देना। क्या मैं इन्वेस्ट करूंगा इस स्कीम के अंदर? नहीं, मैं इन्वेस्ट नहीं करूंगा। मैं प्रॉपर स्मॉल कैप फंड के अंदर ही इन्वेस्ट करता हूं, इसलिए मैं इस स्कीम के अंदर इन्वेस्ट नहीं करूंगा। क्या आप करोगे, नहीं करोगे, आपके काम की है नहीं है, नीचे कमेंट में जरूर बताना। अच्छी जानकारी।